हेलो दियर स्टुडेंट, तोड़े वी एर गुएंग तो लर्न फिप्टीन नमबर लेशन अ कोलाज, ओके दिस इस रिलेटेड टू दू सचिन रमेश तेंडूलकर, अ बिग गेस्ट एंड फेमस पर्सनेलिटी आफ क्रिकेट वर्ल्ड, ओके देखिए अभी ये कोलाज जो ह ये लेशन आपको मिलेगा, 32 पेज नमबर पे, आपके इंगलिश के टेक्स्ट बुक का आप ओपन किजिए, 32 पेज नमबर इस पे आपको ये लेशन मिलेगा, और अब हम देखेंगे, अ कोलाज मिन्स वर्ड, कोलाज ये वर्ड शायद आपके लिए नया होगा, या इससे पहले आप जानते भी होंगे, तो कोलाज मिन्स वर्ड, कोलाज इस अन आर्टिस्टिक अरेंजमेंट आप पेपर कट आउट, पिक्चर एंड टेक्स्ट और फोटोग्राफ, इससे बने हुए, इसकी आर्टिस्टिक जो अरेंजमेंट होती है, उसको अच्छे तरीके से, अ एक फैन ने ऐसा उसका कोलाज जो है, वो बनाया है, और वो एस पर लेसन आपको यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, तो सचिन तेंडूलकर यह एक प्रेमस क्रिकेटर है, और वो महाराश्टा से बिलॉंग करते हैं, और वी आर अलसो इंडियान और महाराश्रियान आलसो, त प्राउड आउप, और सचिन तेंडूलकर, ठीक है, तो उनके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है, और वो बहुत ही आर्टिस्टिक तरीके से, उनके आर्टिकल्स, उनके ओनर्स और उनके सेंचूरिस के बारे में यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दी पिक्चर भी दिया गया है, ठीक है? उनकी डेट अब बर्थ है 24 एप्रिल 1973, उनकी डेट अब बर्थ क्या है 24 एप्रिल 1973, फर्स्ट टेस्ट मैच, उन्होंने अपना लाइफ का फर्स्ट मैच जो है, वो कप खेला? 15 नोवेंबर 1989 को, उन्होंने अपने लाइफ का पहला मैच जो है वो खेला और वो था पाकिस्तान के अगेंस्ट देन फर्स्ट वंडे इंटरनेशनल ओडियाई मिन्सवाट वंडे इंटरनेशनल मैच उन्होंने 18 डिसेंबर 1989 में पाकिस्तान के अगेंस्टी खेला यह तो इंफर्मेशन हुई उनकी फर्स्ट मैचस के बारे में बाद में उनकी टेस्ट सेंचूरी जो वाइट पैच में दी गई है वो हम देखेंगे देखेंगे देखिए test century है उनकी 51, then test runs है उनके 15,000 1921, then one day international century है उनकी 49, then one day international half centuries है उनकी 96, and one day international runs है उनके 18,426 यह सारी जो information है वो छोटे-छोटे stars में patch में white colors में दिये गए है, then उन्होंने अपने life का last match जो है वो कब खेला, वो yellow patch में वहाँ पे दिया गया है, देखिए, आपके textbook में आप देख सकते हो, last match उन्होंने खेला 14 November 2013, 2013 में 14 November 2013 यह उनके life का या उनके career का last match था जो उन्होंने West Indies के against खेला, then last one day international उन्होंने 18 March 2020 को पाकिस्तान के against खेला, उनका last match जो था, वो 14 November 2013, West Indies के against, then last one day international जो था, वो 18 March 2012 वर्सिस पाकिस्तान, जैसे कि मैंने आपको कुछ चीज दी, वो आपने रिसिव करी, उनको तो आप हो गए, रिसिपियंट्स, ओके, तो भारत रतना ये अवार्ड लेने वाले, ये इंडिया के सबसे youngest person माने जाते हैं, ठीक है, then उनके world records के बारे में, white patch में कुछ information आई है, वो हम देखेंगे, देखिए, फर्स्ट प्लेयर तो स्कोर डबल सेंचूरी इन मेंस वंडे इंटरनेशनल, फर्स्ट ऐसे प्लेयर हैं, जिन्होंने डबल सेंचूरी वंडे इंटरनेशनल में में ली है, then play, play the highest number of test and one day international matches, उनके जो one day international matches है, वो highest number of test and one day international matches है, then the only cricketer to score a hundred centuries in international cricket, international cricket में hundred century score करने वाले कोई भी दूसरे cricketer नहीं है, तो वो है सचिन तेंडूलकर, जिन्होंने the only cricketer to score a hundred centuries in international cricket, then the only player of score 50 centuries in the test cricket, और test cricket में भी उन्होंने पूरे 50 centuries जो है वो लगाए है, then first batsman to score 50,000 runs in the test cricket, और test matches में, test cricket में उन्होंने ये ऐसा first batsman है, जोन्होंने score किये है, पूरे 50,000 runs, then world record for having the highest number of world record, और उन्होंने world record, जागतिक विक्रम जो है वो बनाया है, having the highest number of world record, then उनको जो honor दिये गए है, उनको जो सनमान चिन्द दिये गए है, वो yellow patch में यहाँ पे आपको दिखेगा, उनको जो पुरसकार मिले है, वो है, अर्जुन अवार्ड, then राजिव गांधी खेल रतना अवार्ड, then पदमश्री, then महाराष्ट्र भूशन अवार्ड, क्योंकि वो महाराष्ट्र राज्य से बिलोंग करते है, then पदमविभूशन भी मिला है उन्हें, और भारत रतना अवार्ड भी मिला है, मिले हैं, अपने हमारे भारत देश में जो जो अवार्ड जो है, वो हाइस ट्रेंग के माने जाते हैं, लगभग सचिन तेंडूल कर को वो पूरे ही अवार्ड मिले है, जैसे कि खेल रतना है, भारत रतना है, then पदमश्री है, then पदमविभूशन अवार्ड है, ये सारे में कोलाज के बारे में थोड़ी सी इन्फोर्मेशन आई है, वो भी हम पढ़ लेंगे, C, अकोलाज is an artistic arrangement of paper, cutouts, pictures, photographs, takes, etc. You can make a कोलाज one on a single topic or you may bring together various topics and ideas in कोलाज, कोलाज जो है वो आप एक किसी single topic पे भी बना सकते हो, कोलाज जो है वो किससे बना हुआ होता है, एक artistic arrangement होती है, किसकी paper cuttings की, then pictures की, photographs की और text भी उसमें आप ले सकते हो, ऐसे आप अलग-अलग topic को एक कोलाज में भी दिखा सकते हो, या एक single topic को लेके भी आप कोलाज बना सकते हो, इस तरह से होता है कोलाज, then 33 page number पे, my favorite cricketer title के अंतरगत कुछ other information जो है वो दी गई है, जिसमें कुछ ऐसे photographs है, जिसमें match खेलते हुए, century लगाने के बाद, bat work उपर करते हुए, and then सन्मान जो है, वो लेते हुए, ये सब कुछ pictures जो है, वो यहाँ पे दिये गया है, और एक beautiful कोलाज यहाँ बनाया गया है, ठीक है, then touching farewell speech, उनको जो last में farewell दिया गया, तो उन्होंने उस farewell speech में क्या कहा, इसके बारे में कुछ information यहाँ पे दी गई है, और वो है blue patch में, see, touching means what, making you feel deeply about something, means heart touching, कुछ चीज़े ऐसे दिल को छू जाती है, ऐसा ही farewell का, जो speech है सचिन तेंडूलकर का, तेंडूलकर का, जो यहाँ पे heart touching है, और उसमें से कुछ, few of information यहाँ पे दी गई है, वो हम पढ़ेंगे, देखिए, Sachin thanked all the people who had helped him in his life, his parents, family members, relatives, friends, his coach, doctor, trainers, managers, media, and all the peoples who supported him, Sachin ने जब farewell उनको दिया गया, तो अपने farewell speech में उन्होंने क्या किया, कि मैं उन सभी people को thank you बोलना चाहता हूं, जिन्होंने मुझे help की, मेरे career को बनाने में, उनका भी जो योगदान है, वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, या important है, वो कौन है? उनके parents, then उनके family members जो है, वो भी उनके इस career को बनाने में, उतना ही महत्वपूर्ण योगदान रखते हैं, then relatives, उनके friends, जो हमेशा उनको encourage करते आ रहे हैं, then his coach, उनको सिखाने वाले, उनको cricket कैसे खेली जाती है, ये सिखाने वाले उनके sir या coach, then doctors, जो उनकी fitness का ख्याल रखते हैं, या आपको क्या लेना चाहिए, क्या diet करना चाहिए, exercise कैसे करने चाहिए, ये सब कुछ बताने वाले उनके doctors, then उनके trainers, जो उनको खेल के लिए train करत वो trainers, then उनके managers, media also, जिन्होंने सचिन का नाम जो है, वो सचिन के बारे में, या सचिन को the one and only सचिन बनाया, ऐसा media, all the people who supported him, उनको जो भी आज तक support करते हुए आ रहे हैं, उनके family members, उनके friends, media, then उनके coach, उनके relatives, ये सब कुछ उनके लिए उतना ही महत्वर रखते हैं, और वो कहते हैं कि मेरा career या मेरा नाम बनाने में इन सभी लोगों का हाथ हैं, और ये सभी लोग मुझे हमेशा help करते आ रहे हैं, ऐसा सचिन ने अपने farewell speech में कहा है, then yellow patch में उनके जो coach है, उनके जो father है, उनके बारे में थोड़ा सा information आया है, वो भी हम अभी देखेंगे, see, प्रोफेसर रमेश तेंडूलकर, सचिन's father died when the 1999 World Cup matches were going on सचिन return to India just for a little while and return immediately, उनके जो father है, वो 1999 में गुजर गए, जब World Cup के matches जो है वो शुरू थे, और सचिन थोड़ी ही देर के लिए इंडिया में वापस आये, उनका अंतिम संस्कार करने के लिए या उनकी अंतिम भेट के लिए, और सचिन को मन में बहुत ही दुख हो रहा था, कि इधर तो भारत देश के लिए World Cup लाने का सपना मैं देख रहा हूँ, लेकिन बीच में ही मेरे जो parent है, मेरे जो father है, वो मुझे छोड़ के चले गए, तो उनको बहुत ही दुख हुआ होगा, जाहिर सी बात है, कितना भी famous cricketer हो, या कोई भी famous personality हो, जब उनके parents गुजर जाते हैं, तब उन्हें दुख तो होता ही है, बट तभी भी सचिन ने वो जो अपना कारिया है, वो पूर्ण करके, complete करके, थोड़े से देर के लिए वो इंडिया में वापस आये, उन्होंने अपने parents की, अपने father की अंतिम भेट की और अंतिम संसकार complete करके, वो फिर से world cup खेलने के लिए चले गए, देन इतने इतना दुख होने के बाद भी उन्होंने, he scored a century, unbeaten 140 runs of 101 balls, in the next match against Kenya, he dedicated this century to his father, बट इतना दुख होने के बाद भी उन्होंने अपना काम जो है, वो पूरा किया, और उस match में उन्होंने पूरे 101 balls पे 140 runs बनाए, एक century बनाई और ये century उन्होंने अपने father को dedicate की, ऐसे हैं सचिन तेंडूलकर, जिन्होंने अपना कर्तव्य भी पूरा किया, अपना काम भी पूरा किया, और अपना दुख लोगों को ना दिखा के अपना काम जो है वो पूरा किया, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, और हम बहुत ही भाग्यवान हैं कि ऐसे ऐसे क्रिकेटर्स जो है वो अपने भारत का नाम उचा करते हैं और हमारे भारत भूमी को गवरवान्मित करते हैं या सनमान देते हैं, ठीक है? उनके जो सर है कोच उनका नाम है रमाकान आचरेकर in his farewell speech, farewell speech में उन्होंने अपने कोच के बारे में या सर के बारे में क्या बोला? वो है ग्रीन पैच में देखिये On a little note, in the last 29 years, sir has never ever said well played to me because he thought I would get complacent and I would stop working hard उनके सर के बारे में बताते हुए, सचिन जो है, वो बोल रहे हैं कि 29 years के पूरे करियर में मेरे जो सर है, मेरे जो कोच है आदरनीयर रमाकान आचरेकर उन्होंने मुझे कभी भी well played नहीं बोला शायद उनको लगता होगा कि मैं अगर मैंने well done या well played इसको बोला तो ये hard work करना बंद कर देगा, ऐसा उन्होंने यहाँ पे कहा है कुछ से यह खुश हो जाएंगे, कुछ से खुश हो ना और कोई भी hard work या effort जो है अपने काम के लिए ना लेना, means complacent okay and would stop working hard, अगर किसी को सचिन तेंडूल करको उनके सर ने अगर well done या well played बोला तो उनको डर था कि सचिन जो है वो hard work करना छोड़ देगा और उन्हें ऐसा लगेगा कि मेरे जैसा तो कोई player ही नहीं है, इसलिए मेरे सर ने या मेरे coach ने मुझे कभी भी well played नहीं कहां, ऐसा वो अपने farewell match में, अपने sir के बारे में बताते हैं, then maybe he can push his luck and wish me now well done on my career because there are no more matches sir in my life, और वो अपने sir की तरफ देखते हुए बोलते हैं कि sir आप मुझे अभी well done बोल सकते हो, क्योंकि अभी मुझे कोई भी match खेलना नहीं है, मेरा career यहां पे complete हो गया है और मैं अभी कोई भी match न cricket and cricket, cricket will always stay in my heart but you have had an immense contribution in life, so thank you very much. और उनके sir को वो बोलता है कि मैं witness हूँ, I will be witnessing, मैं witness हूँ या मैं cricket मेरे हाट में रहेगा और मैं cricket के लिए ही बना हूँ, ऐसा मुझे लगता है and you have had a great contribution और मेरे life में मेरा career बनाने के लिए या मेरा स्तान इतना उज़ा बनाने के लिए आपका सबसे ज़्यादा great क्या है, contribution है, योगदान है, immense means what, great. Then, इस तरह से वो अपना speech जो है, वो अपने सर के बारे में बोलते हुए, यहाँ पे कतम करते हैं और अपने सर को thank you बोलते हैं. Then, a young admirer of Sachin Tendulkar has made his collage about the life and work of her favorite cricketer. You can also make a collage about your favorite sportsman or any other personality. यह जो collage है, वो Sachin Tendulkar के एक admirer ने, means प्रशन सकने या फैन ने बनाया हुआ है, आप भी आपको जो आपका favorite cricketer है, या फिर कोई leader है, या कोई और भी हो सकता है, उनके बारे में great personality, उनके बारे में आप ऐसा collage बना सकते हो, और उनको dedicate कर सकते हो. ऐसा है Sachin Tendulkar का career और यह collage जो है, वो बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे बनाया गया है, और यह collage को देखके आप भी ऐसा कुछ interesting और attractive बना सकते हो. ठीक है, I hope आपको lesson बहुत अच्छा लगा होगा, और यह lesson पढ़के आपको Sachin Tendulkar के बारे में और जानने का मन होगा, तो आप internet पे जाके Sachin Tendulkar के बारे में और भी जानकारी प्राप्त कर सकते हो, देख सकते हो. ठीक है, तो lesson एक बार फिर से अच्छे से पढ़ लीजिए और इसके word meaning जो है, वो notebook में लिख लीजिए, ओके, thank you.